Namaskar dosto, मेरा नाम है Mohit sharma और आप देख रहे हैं आज का सवाल सीरीज। आज की हमारी डेट है fourth july और fourth july को मनाया जाता है दोस्तों इंडिपेंडेंस डे यूएसए। आपको बता दूं, अगर आप गवर्नमेंट एग्जाम Himachal प्रदेश की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ऑनलाइन कोर्स प्रोवाइडेड है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो आपको कॉन्टैक्ट नंबर पे पता करना पड़ेगा जो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो इस सीरीज में हम उन्हीं सवालों को देखते हैं जो Himachal प्रदेश की विभिन्न परीक्षाओं में कई बार पूछे जा चुके हैं। तो बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, आपसे सवाल पूछा जा रहा है, Himachal प्रदेश में सबसे ज़्यादा विधानसभा की सीटें किस जिले में स्थित हैं? ऑप्शंस आपके सामने दी गई हैं, लाहौल स्पीति, कांगड़ा, मंडी या शिमला। तो इसका जो आपका सही उत्तर है दोस्तों वो है ऑप्शन नंबर सेकंड, कांगड़ा। अगर बात करें कांगड़ा की, लाहौल स्पीति की, मंडी की और शिमला की, तो जानिए जो लाहौल स्पीति में आपकी विधानसभा की टोटल सीटें हैं वो दोस्तों एक है और ये जो एक सीट है ये एसटी वर्ग के लिए है। अगर बात करें चंबा में, तो चंबा में विधानसभा की जो सीटें हैं वो पाँच हैं। इसमें एक एससी के लिए है और एक ही एसटी के लिए है, बाकी की तीन जो है वो सामान्य वर्ग के लिए है। अगर बात करें किन्नौर की, तो किन्नौर में दोस्तों आपकी एक ही सीट है, वो भी आपकी एसटी के लिए ही है। अगर बात की जाए कांगड़ा की, तो कांगड़ा में केवल तीन सीटें जो हैं वो एससी के लिए हैं, बाकी सारी की सारी सीटें सामान्य वर्ग के लिए हैं। बात करें कुल्लू की, तो कुल्लू में आपकी चार सीटें हैं, इसमें केवल एक सीट ही जो है वो एससी के लिए है। अगर बात करें शिमला की, तो शिमला में आपकी टोटल आठ सीटें हैं, जिसमें एससी वर्ग के लिए केवल दो सीटें हैं। बात करें मंडी की, तो मंडी में दस सीटें हैं, जिसमें तीन आपकी एससी वर्ग के लिए हैं। इसी तरह से सिरमौर में आपकी पाँच सीटें हैं, जिसमें दो आपकी एससी वर्ग के लिए है। सोलन में भी आपकी पाँच सीटें हैं, तो सोलन में भी आपकी दो एससी वर्ग के लिए हैं। ऊना में भी आपकी पाँच सीटें हैं, जिसमें केवल एक ही एससी सीट है। अगर बात करें बिलासपुर की, तो बिलासपुर में चार हैं, इसमें एक आपकी एससी वर्ग के लिए है। और अगर हमीरपुर की बात करें, जो Himachal प्रदेश का सबसे छोटा जिला है, तो उसमें आपकी केवल पाँच सीटें हैं और इन पाँच सीटों में सिर्फ एक ही सीट आपकी एससी वर्ग के लिए है। आपको बता दूं दोस्तों, ये जिस क्रम से मैंने जिले लिखे हैं ये घटते क्रम में है। आप देखेंगे कि सबसे बड़ा क्षेत्रफल लाहौल स्पीति का है, फिर चंबा का, फिर किन्नौर का, फिर कांगड़ा, फिर कुल्लू, फिर शिमला, फिर मंडी, फिर सिरमौर, फिर सोलन, फिर ऊना, फिर बिलासपुर, फिर हमीरपुर। इसके लिए दोस्तों एक बहुत ही लाजवाब ट्रिक है जिसे आप देख सकते हैं। तो देखिए, आपने याद करना है एल सी ट्रिपल के।
फिर करना है आपने एस एम एस, फिर उसके बाद करना है आपने एस यू बी एच। तो आप देखेंगे कि एल सी ट्रिपल के यहाँ तक आ गया। लक ने एस एम एस किया शुभ को, एल से लाहौल स्पीति, सी से चंबा, के से किन्नौर, फिर कांगड़ा, फिर कुल्लू, फिर शिमला, फिर मंडी, फिर सिरमौर, फिर सोलन, फिर ऊना, फिर बिलासपुर, फिर हमीरपुर। अगर दोस्तों आपने इसी तरह के Himachal प्रदेश के प्लस नेशनल के तथ्य जानने हैं, अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको कॉन्टैक्ट नंबर पे पता करना पड़ेगा जो ऑनलाइन कोर्स इस समय प्रोवाइड हो रहा है। तो बात करते हैं इस समय Himachal प्रदेश में कोरोना केसेस के बारे में। तो इस समय जो Himachal प्रदेश में कोरोना केसेस टोटल केस हैं वो दोस्तों एक हज़ार तैंतीस हैं, जिसमें डेथ आपकी नौ व्यक्तियों की हुई है, रिकवर्ड आपके सिक्स सेवेंटी वन है और एक्टिव केस आपकी थ्री फोर्टी हैं। ये आपकी दोस्तों लेटेस्ट अपडेट है fourth july के मॉर्निंग की, आप इसे मैप में देख सकते हैं। अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट हेल्पलाइन नंबर की तो आप इन्हें देख सकते हैं। अगर आपको ये ज़रूरी लगते हैं तो आप स्क्रीनशॉट लीजिए। और अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, अगर अच्छी ना लगे तो डिसलाइक कीजिए। और वीडियो अपने उन दोस्तों को शेयर कीजिए जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। और इस वीडियो को देखने के लिए आपका तहे दिल से धन्यवाद। jaihindjaihimachal।